हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कंचन शर्मा और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं व्रत उपवास में बनने वाली makhane ki kheer की रेसिपी, जो खाने में बड़े ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, महाशिवरात्रि का व्रत उपवास जो है आने वाला है, तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही झटपट मिनटों में ये जो है खीर बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी बड़े ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है हमने गैस ऑन कर कढ़ाई रखा है और यहाँ पर हम एक चम्मच घी डालेंगे और जैसे ही घी हमारा जो मेल्ट हो जाएगी तब हम यहाँ पर ऐड करेंगे ये अढ़ाई कप हमने मखाने लिए हैं, इसे हम डाल देंगे और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हमें इस तरीके से रोस्ट कर लेना है जब तक कि मखाने जो है क्रंची ना हो जाए, क्योंकि मखाने में काफ़ी नमी होती है और घी में फ्राई करके बनाने से जो है हमारी खीर भी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ पर हम इस तरीके से देखिए लगातार चलाते हुए मखाने को रोस्ट कर लिए हैं और इस तरीके से जब आप हाथों से इसे क्रश करोगे तो ये क्रश हो जाएगी। तो ये अभी गर्म है, ठंडी होने के बाद ये और भी क्रंची हो जाती है। तो यहाँ पर हमारे ये मखाने जो है अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में हम डालेंगे एक लीटर फुल क्रीम मिल्क। तो यहाँ पर हम इसे डाल देते हैं और इसे हम चलाते हुए लगातार उबाल आने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर हम इसे उबाल आने के लिए रख देते हैं और यहाँ पर हमने ये मखाने जो अभी फ्राई करके रखे थे इसे मिक्सी जार में डालेंगे और यहाँ पर हम ये थोड़े से मखाने बचा कर रख लेंगे, लास्ट में हम गार्निशिंग में यूज करेंगे। और इन मखानों को हमें दरदरा पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने मखानों को दरदरा पीस लिया, आप देख सकते हैं इसमें अभी भी जो है छोटे-छोटे चंक्स है मखाने के, हमें इसे बारीक बिल्कुल भी नहीं पीसना है, इसी तरीके से हमें इसका पीस कर तैयार कर लेना है। तो इसे हम बाउल में निकाल लेते हैं और यहाँ पर हमारा देखिए दूध में जो है उबाल आ चुकी है। तो हमें इसे इसी तरीके से लगातार चलाते हुए दूध को गाढ़ा होने तक पका लेना है जब तक कि दूध एक लीटर से हाफ लीटर जितना ना हो जाए। तो यहाँ पर इस तरीके से हम इसके साइड के जो मलाई है उसे भी साथ में स्क्रेप करते जाएंगे और दूध में मिक्स करते जाएंगे। तो इस तरीके से हमें इसे लगातार चलाते हुए गाढ़ा होने तक पका लेना है। तो यहाँ पर देखिए लगातार चलाते हुए दूध भी काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और ये देख सकते हैं काफ़ी रिड्यूस भी हो गई है। तो यहाँ पर हम ये दरदरा पिसा हुआ मखाना डाल देते हैं और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जब मखाने अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तब हम यहाँ पर ऐड करेंगे बारीक कटी हुई ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट आप अपने मनपसंद के कुछ भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर बारीक कटी हुई काजू, बादाम, पिस्ता और हम किशमिश लेंगे। तो यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट को जो है इसी तरीके से ले रही हूँ बिना फ्राई किए हुए। अगर आपको फ्राई किए हुए पसंद है तो आप इन ड्राई फ्रूट को फ्राई करके ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने दो चम्मच किशमिश डाला है और अब हम यहाँ पर दूध में भिगोया हुआ केसर डालेंगे। इसे मैंने गर्म दूध में पहले से ही डाल कर रखा था ताकि इसमें अच्छी सी कलर आ जाए। तो इसे हम डाल देते हैं दूध में। तो केसर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको इसका फ्लेवर पसंद हो तो ही ऐड करें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसी तरीके से इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे। तो ध्यान रखिए जैसे जैसे Milk जो है गाढ़ी होगी तो तले में लग भी सकती है, तो इसलिए हम इसे कंटिन्यू स्टर करते हुए पका लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन मिनट पूरे हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैं ये ऐड कर देती हूँ शुगर। तो यहाँ पर हमने ये फोर टेबल स्पून शुगर लिया है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पर मैं ऐड करूँगी वन टीस्पून इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसे हम ऐसे ही चलाते हुए दो तीन मिनट के लिए और पका लेंगे जब तक कि खीर हमारा जो है हल्का सा और गाढ़ा ना हो जाए। तो यहाँ पर अगर आपको खीर पतली पसंद हो तो आप यहाँ पर इसी वक्त जो है गैस बंद कर दीजिएगा, क्योंकि खीर ठंडी होने के बाद और गाढ़ी हो जाती है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा जो है इसे और जो है गाढ़ा बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैं इसे दो तीन मिनट के लिए और कुक कर लूँगी। तो यहाँ पर देखिए लगातार चलाते हुए खीर को जो है दो मिनट पूरे हो चुके हैं और देख सकते हैं पहले के अपेक्षा ये काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। तो इससे ज़्यादा हम इसे कुक नहीं करेंगे क्योंकि ठंडे होने के बाद और भी जो है गाढ़ी हो जाएगी खीर। तो यहाँ पर हमने जो है गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसे हम क्या करेंगे, ऐसे ही छोड़ देंगे कढ़ाई में ही। जब खीर जब ठंडी हो जाएगी हल्की तब हम इसे सर्व करेंगे। तो हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। और यहाँ पर देखिए 15 मिनट बाद पूरे जो है हमारी खीर आप देख सकते हैं कितनी गाढ़ी हो चुकी है पहले से। तो इसे हम बाउल में सर्व कर लेते हैं इस तरीके से। और वैसे भी खीर जो है ठंडी ही अच्छी लगती है, तो आप चाहे तो इसे फ्रिज में रखकर ठंडे करके सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये बारीक कटी हुई पिस्ता और बादाम से गार्निश किया है और हमने जो फ्राई किए हुए मखाने रखे थे इसे भी हमने डाल दिया है। तो ये आज की हमारी बहुत ही स्वादिष्ट पौष्टिक से भरपूर makhane ki kheer जो है बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो आप इसे किसी भी व्रत में, चाहे महाशिवरात्रि हो या नवरात्रि, आप इसे झटपट मिनटों में बनाकर सर्व कर सकते हैं।
और।
बहुत ही स्वादिष्ट खीर है जो ये बनकर तैयार होती है। तो आप भी इस महाशिवरात्रि व्रत उपवास में इस मखाने खीर की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और अगर आज की हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए। और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए।